Transformer rise of the beast Transformer franchise की सातवीं मूवी होने वाली है। मैं कल यूट्यूब पे न्यू कंटेंट की खोज के लिए स्क्रॉल पे स्क्रॉल कर रहा था। इतने में मुझे Transformer rise of the beast का ट्रेलर दिख गया। मैंने सोचा वीडियो तो बनाना पड़ेगा ना मेरी जान। बाकी बातें साइड में रखते हैं। मैंने ट्रांसफार्मर की तीन चार पार्ट ही देखा हुआ है और ये मूवी उस फ्रेंचाइजी की सातवीं मूवी होने वाली है। मैं इस फ्रेंचाइजी का बहुत बड़ा वाला फ़ैन हूँ। अगर आप भी मेरी तरह इसके बड़े वाले फ़ैन हैं तो आप बिल्कुल सही जगह आए हो। हेलो गाइस, मेरा नाम है जेडी और आप देख रहे हैं JD world और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल JD world पे। तो जल्दी जल्दी शुरुआत करते हैं। Transformer rise of the beast एक science fiction action film based on the Transformer toy line पर आधारित है। ये film live action film Transformer की सातवीं फ्रेंचाइजी बम्बल भी 2018 में आई मूवी का पार्ट है। ये मूवी के लिटरली चार साल बाद हमें देखने को मिल रहा है। इसकी पहली पार्ट हमें 2007 में, दूसरी 2009 में, तीसरा 2011, चौथा 2014, पांचवा 2017 और छठवां 2018 में देखा था। ट्रेलर की शुरुआत होती है, स्क्रीन पर लिखा आता है for millions of year our world has transformed but something else has awakened, जिसका मतलब है लाखों साल से हमारी दुनिया बदल सी गई है, लेकिन अब कुछ और जाग गया है। मीन्स कोई पावर, कोई शक्ति जो बहुत ही खतरनाक है। और अचानक से एक गोरिल्ला वाला ट्रांसफार्मर हमें देखने को मिलता है, क्योंकि दौड़ता हुआ आता है। भाई साहब देखकर मजा ही आ गया। नेह एंड एलिना दोनों जंगल में वाटरफॉल देख रहे होते हैं। अचानक से एक गोरिल्ला रोबोट ट्रांसफार्मर उन पर हमला कर देता है। पीछे से एक और रोबोट निकलता है जो कि हमला के लिए तैयार खड़ा रहता है। फिर अचानक से वो किसी तरह उसे पहचान लेता है और रुक जाता है। शायद हो सकता है वो उनका दोस्त हो, और बताता है कि डार्कनेस is coming. Trailer की शुरुआत में ही मैं कई सारे मज़े देती है, लेकिन ऐसे शौक भी कर देती है जिसके बारे में हमने सोचा ही नहीं था। एंड एक सीन में लिटरली न्यू कैरेक्टर गाड़ी चल रही होती है ब्रिज पर, एंड ऐसे मल्टीपल कार्स में बदल जाते हैं कि आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मे भी हो सकता है इस कार के पास ऐसी पावर है जो मल्टीपल कार में बदलने की एबिलिटी हो। पुलिस वाला बेचारा इसके झांसे में आकर ठुक जाता है। पुलिस वाले नेह के पीछे इसलिए पड़े हुए हैं क्योंकि कार अपने ओवर स्पीड पर चल रही होती है। इतने में कार अपने एक्शंस दिखाती है और पुलिस वाले पीछे पड़ जाते हैं, जिसे पुलिस वाले भाई साहब रुकवाने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन वो कार तो एक रोबोट है, भला रोबोट किसी की बात क्यों मानेगा। और लिटरली गौर करने वाली बात है, जो कार के स्टीयरिंग में सिंबल बना हुआ है जो कि इस मूवी से रिलाय करता है। इस मूवी के नाम में भी हमने इस सिंबल को देखा था, इसके पीछे कुछ ना कुछ झोल झपाटा तो जरूर होने वाला है। ट्रेलर में काफ़ी सारे सीन्स बेहद ही खूबसूरत हैं। हमें एक चीता दौड़ता हुआ दिखता है और एक ईगल जो अपने मुंह से आग फायर कर रहा है, लिटरली गूज़बम्प्स। एक सीन में लिटरली एक ट्रक से मिसाइल फायर किया जाता है और new character girl car slow motion में बसते हुए दिखाई देती है। वाकई खूबसूरत, गूज़बम्प्स। बैकग्राउंड में वॉइस ओवर के साथ गोरिल्ला ट्रांसफार्मर नरेट कर रहा है। मेजोरी ऑफ द पार्ट में हम देख सकते हैं ये जो हमला हो रहा है, अटैक हो रहा है, वो इस न्यू कैरेक्टर कार के ऊपर ही हो रहा है, जिसके स्टीयरिंग में सिंबल बना हुआ था। मोस्ट ऑफ द टाइम इसी के ऊपर सारे अटैक हो रहे हैं और जो इनके मित्र, फ्रेंड, साथी हैं, इसकी रक्षा कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं। इस ईगल वाले सीन में भी हम देख सकते हैं कि कैसे इस ब्रिज को आग से फायर करके ब्रिज तोड़ा जा रहा है। एंड देन लास्ट में फाइटिंग सीन को देखकर तो भाई अवेंजर वाली फीलिंग आ गई थी। भाई साहब कतई जहर। इस फ्रेंचाइज की सबसे खतरनाक एक्शन सीन हम इसी मूवी में देखने वाले हैं। एंड ट्रेलर यही समाप्त हो जाता है और भाई मेरा वीडियो भी यही समाप्त होने वाला है। अगर आपने उस लाल कलर के ट्रांसफार्मर कार को देखा है तो धन्यवाद, क्योंकि मेरा सब्सक्राइब बटन भी लाल कलर का है, कर दीजिए। और वीडियो आपको अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। धन्यवाद। जय जोहार, जय सेवा।